अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। जी स्टूडेंट्स, punjab board की तरफ से 2024 board exams के अकॉर्डिंग मॉडल पेपर्स जारी कर दिए गए हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ 9th class Pak study 2024 का पेपर शेयर करूंगी। इसी के मुताबिक आप लोगों ने तैयारी करनी है, सारा पैटर्न यही होगा, इसी के अकॉर्डिंग आप लोग के पेपर्स आएंगे। जैसा कि पहले भी मैंने आप लोग के साथ शेयर किया है कि 2024 में board exams का पेपर पैटर्न चेंज हो गया है। 75% नॉलेज बेस होगा और 25% एनालिटिकल बेस। तो इसी हिसाब से मैं आज का पेपर मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी कि पेपर बनेगा किस तरीके से। पहले एमसीक्यू शेयर करूँगी, उसके बाद सब्जेक्टिव पार्ट। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एग्जाम और रिजल्ट के हवाले से जितनी भी लेटेस्ट अपडेट्स होती है मैं डेली बेसिस पे आप लोग के साथ शेयर करती रहती हूँ। बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही कोई न्यू वीडियो अपलोड हो आप लोगों तक उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। आइए अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हमारा होगा मारूज़ी यानी कि एमसीक्यूज़। उसमें टोटल टेन मार्क्स के हमारे पास एमसीक्यूज़ दिए जाएंगे। एमसीक्यूज़ किस तरह से बनाए जाएंगे सामने शो हो रहे होंगे आप लोगों को। पेपर सैंपल है, आप लोग इसके अकॉर्डिंग देख सकते हैं। बोर्ड की तरफ से जारी किया गया है, इसी के अकॉर्डिंग पेपर होगा। पेयरिंग स्कीम ऑलरेडी मौजूद है, आप लोग देख सकते हैं कौन से चैप्टर में से कितने एमसीक्यूज़ बनेंगे। इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ भी शेयर किए हुए हैं, वो भी आपको चैनल पर मिल जाएंगे। उसके बाद मेन पार्ट की तरफ चलते हैं जो कि हमारा है सब्जेक्टिव पार्ट यानी कि इंशाइया सवालात। हाँ जी, उसमें सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन नंबर दो दिया गया होगा जिसमें से छः सवालों के जवाब देने होंगे। नौ क्वेश्चंस गिवन होंगे, छः अटैम्प्ट करने हैं, एक सवाल दो नंबर का होगा, बारह नंबर के हमारे क्वेश्चन बन जाएंगे। अब कोई क्वेश्चन इस तरह का होगा जो होगा तो वही क्वेश्चन, लेकिन उसको थोड़ा सा घुमा फिरा के पूछ लिया जाता है तो उसको एनालिटिकल बेस कह देते हैं। उसके बाद हमारे पास होगा जी question number three. Question number three में भी नाइन क्वेश्चंस गिवन होंगे जिनमें से हम लोगों ने सिक्स क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने होंगे। एक क्वेश्चन टू मार्क्स का होगा, सिक्स अटैम्प्ट करने हैं तो ट्वेल्व मार्क्स के क्वेश्चंस बन जाएंगे। क्वेश्चन किस तरह से दिए गए हैं सामने स्क्रीन पे शो हो रहे होंगे, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हिस्सा है दोम होगा हमारे पास जो कि होगा लॉन्ग क्वेश्चंस का। तीन क्वेश्चंस गिवन होंगे जिनमें से दो क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं। Question number four, five और सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स ए और बी पार्ट पे डिवाइड किया गया होगा। अगर क्वेश्चन नंबर सिक्स अटैम्प्ट करना है तो ए पार्ट भी करना पड़ेगा और बी पार्ट भी, लेकिन क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव एक ही पार्ट है। तो अब आप लोग देख सकते हैं किस तरह से क्वेश्चन बनाया गया है। एक क्वेश्चन हमारे पास आठ नंबर का होगा, दो अटैम्प्ट करने हैं, सोलह नंबर का हो जाएगा। इसके अलावा बाकी तमाम सब्जेक्ट्स के जो हैं ऑलरेडी अपलोड हैं, आपको चैनल पे मिल जाएंगे। Pak study के guess पेपर जिसमें long question, important, short questions और एमसीक्यूज़ वगैरह वो भी चैनल पे मिल जाएंगे और पेयरिंग स्कीम भी मौजूद है। बाकी all the best students for your exams. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।